Kaise hain aap Sab? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे और आप सभी का welcome है आज की इस वीडियो में। बात करेंगे मार्केट की करंट सिचुएशन के बारे में, क्या हाल चल रहे हैं bitcoin के, क्या इथीरियम के और क्या अपडेट्स आ रही हैं वो भी कवर करेंगे। लेकिन उससे पहले आप सभी को वेरी गुड मॉर्निंग। तो आज है सैटरडे और सैटरडे मॉर्निंग को भी bitcoin कहीं ना कहीं स्टेबल है, खुद पे खुद को होल्ड किया हुआ है bitcoin ने। Twenty three thousand three hundred dollar पे लेवल इस टाइम पे चल रहे हैं, ठीक है। दो सौ तक के भी लेवल हिट किए हैं bitcoin ने। और होता है जब bitcoin एक हाई लेवल टच करता है तो उसके बाद थोड़ा सा नीचे का लेवल हमको देखने को मिलता है, ठीक है। पच्चीस हज़ार डॉलर bitcoin हमको कभी भी दिखा सकता है, उसके लिए तैयार रहिएगा। तो bitcoin अभी चल रहा है twenty three thousand three hundred and twenty five के ऊपर। पूरा अगर मार्केट कैप हम देख लें तो एक ट्रिलियन डॉलर से ऊपर बना हुआ है, one point zero eight trillion dollar का हो चुका है। सिक्सटीन फिफ्टी वन पे इथीरियम का प्राइस चल रहा है, B N B three hundred and twenty eight dollars पे प्राइस चल रहा है। और अगर हम बाकी क्रिप्टो कॉइन्स की बात कर लें तो यहाँ पे X R P Ripple zero point forty six number पे आ, बना हुआ है। सिक्स नंबर की बड़ी cryptocurrency Binance U S D जो स्टेबल कॉइन है बी यू एस डी Binance का, वो सेवन नंबर पे है। आठ नंबर पे ज़ीरो पॉइंट थर्टी नाइन के साथ कार्डेनो, कार्डेनो की बहुत स्लो स्पीड चल रही है अभी फ़िलहाल, है ना, काफ़ी टाइम से, और कभी भी ये स्पीड तेज़ हो सकती है कार्डेनो की। डॉज कॉइन की बात कर लूँ, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन थ्री के ऊपर लेवल चल रहे हैं, कभी भी डॉज कॉइन में पंप आ सकता है। क्यों? क्योंकि elon musk Twitter के ऊपर जो है क्रिप्टो पेमेंट लाने वाले हैं और डॉज कॉइन को पुश मिलेगा उससे, है ना। पॉलीगॉन वन पॉइंट टू डॉलर, सोलाना यहाँ पे अगर आप देखो ग्यारह नंबर पे बनी हुई है, फोर ट्वेंटी फोर डॉलर। बारह पे पोलका डॉट है और तेरह नंबर पे shiba inu, चौदह पे लाइट कॉइन, फिफ्टीन पे एवलांच। लेकिन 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 shiba inu की बात करेंगे, shiba inu आज बारह परसेंट फिर से ऊपर चल रहा है। अगर आप प्राइस देखोगे फोर्टीन तक की सीरीज़ हिट कर ली है shiba inu ने। हम बात कर रहे थे फोर्टीन जो इलेवन ट्वेल्व तक सीरीज़ चल रही थी, अभी फोर्टीन तक आ चुका है, लेकिन अभी भी ट्वेंटी को ब्रेक करना ज़रूरी है, है ना। लेकिन अच्छी बात है ग्यारह परसेंट प्राइस और बढ़ा है, अठारह लाख अट्ठाईस हज़ार लोगों ने ऐड किया हुआ है, थर्टी नंबर पे बना हुआ है shiba inu और प्राइस अभी करंटली चल रहा है zero point four time zero thirty ninety nine के ऊपर। तो एक बार फिर से पंप आया और ये जो छोटे छोटे पंप आ रहे हैं shiba inu में, ये इशारा है कि बड़ा फ्लक्चुएशन होने वाला है shiba inu के अंदर, क्योंकि एटीन हंड्रेड तक की जो सीरीज़ है ना वो shiba inu ने हिट की हुई है। अभी थर्टी नाइन्टी नाइन पे चल रहा है ना, तो इस लेवल को अगर तोड़ता है तो दो हज़ार ट्वेंटी वाली जो सीरीज़ है वो हमको देखने को मिलेगी, है ना। और वही देखना ज़रूरी है, वहीं पे टिकना ज़रूरी है। एक बुर्ज खलीफा shiba inu का काफ़ी टाइम के बाद मार्केट में बनता हुआ, और shiba inu होल्डर्स के लिए बहुत अच्छी अपडेट है।
जो हमने कल रात को ही दी थी कि 14 फरवरी वो डेट हो सकती है जब सीपीआई डेटा के साथ साथ मार्केट में शिबेरियम भी लॉन्च हो सकता है, है ना। तो बहुत इंपॉर्टेंट डेट रहेगी 14 फरवरी की। अभी shiba inu की ट्रेडिंग वॉल्यूम देखें 83% तक ग्रीन में चल रही है, काफ़ी अच्छी ट्रेडिंग हो रही है। मार्केट कैप 7.6 बिलियन डॉलर तक पहुंच चुका है। तो इस टाइम पे 11% 12% shiba inu पंप कर रहा है। सबसे पहले हम बात करेंगे क्रिप्टो एक्सचेंज बिटफिनेक्स के बारे में, है ना। Bitfinex transfer 8.5 million dollar to Alameda consolidation address. Alameda का नाम आपको ने ज़रूर सुना होगा, जब एफटीएक्स दिवालिया हुई, एफटीएक्स और अल्मेडा का कॉम्बिनेशन बहुत सारे कॉइन्स पे भारी पड़ा और the transfer from Bitfinex to Alameda consolidation address have raised question about the relationship between both firm. यहाँ पे 8.5 मिलियन डॉलर ट्रांसफ़र किए गए और ये address label Alameda consolidation receive 30 million dollar worth of crypto asset from the different wallets. तो बिटफिनेक्स यहाँ पे क्वेश्चंस के दायरे में ज़रूर आ गई है, है ना। और यहाँ पे बिटफिनेक्स की तरफ से भेजे गए हैं 8 मिलियन डॉलर, मतलब एक तरह से जो है अल्मेडा के साथ जो कनेक्शन है वो यहाँ पे दिख रहा है बिटफिनेक्स का, चाहे जो भी रीज़न हो, लेकिन crypto exchange Bitfinex transfer 8.5 million dollar to Alameda consolidation address. Next हम बात करेंगे फियर एंड ग्रीड इंडेक्स के बारे में, जो मामला काफ़ी टाइम से फियर में चल रहा था और कुछ दिन न्यूट्रल चला, थोड़ा ही टाइम न्यूट्रल था और अब वो जो है ग्रीड में आ चुका है, 58 पे चल रहा है इस टाइम पे और मार्केट के सेंटीमेंट इस टाइम पे ग्रीड पे चल रहे हैं। मीटर जो है यहाँ से यहाँ आ गया है और बहुत बड़ी बात है, नाउ ग्रीड चल रहा है, यस्टरडे भी ग्रीड था, 60 तक चला गया था और न्यूट्रल लास्ट वीक और लास्ट मंथ ऑफ ईयर वाला रहा ही है, मतलब जनवरी का। और कहीं ना कहीं अब जो चीज़ें हैं वो ग्रीड की तरफ बढ़ रही हैं। जब ग्रीड होता है ना तब थोड़े थोड़े जो हैं करेक्शन भी देखने को मिलते हैं साथ के साथ, है ना। नेक्स्ट हम बात करेंगे एक्सआरपी रिपल की, और एक्सआरपी रिपल कहीं ना कहीं जो पेंच फंसा हुआ है वो एसईसी के ज़रिए ही फंसा हुआ है। Legal expert suggest XRP price could surge if Ripple versus SEC case has positive outcome. जब तक ये पूरा केस का पूरी तरह निपटारा नहीं होता, पूरी तरह एंड नहीं होता, ये आप समझ लो, सिर्फ छोटे मोटे निपटारे से कुछ नहीं होगा। एक रैली अभी एक्सआरपी ने हमको कुछ महीने पहले दिखाई थी, बिल्कुल निपटारा होना चाहिए और एक पॉजिटिव निपटारा होना चाहिए, है ना। किस्सा ही ख़त्म होना चाहिए, ये केस ही ख़त्म होना चाहिए। इस केस के चक्कर में एक्सआरपी रिपल कहीं ना कहीं फंसा हुआ है और जिस दिन ये होगा, ये चीज़ आप समझ लो, पॉजिटिव आउटकम आएगा। अगर ये केस ख़त्म होता है विद पॉजिटिव आउटकम तो डेफिनेटली एक्सआरपी रिपल के लिए अच्छी बात होगी, क्योंकि काफ़ी टाइम से पेंच फंसा हुआ है, इसी में फंस के रह चुका है एक्सआरपी रिपल। और जब इससे आज़ादी मिलेगी एक्सआरपी रिपल को तो प्राइस में भी अच्छा खासा सर्ज हमको देखने को मिलेगा। तो तैयार रहिए उस दिन के लिए, है ना। वो दिन अब जल्दी हमको देखने को मिल सकता है, क्योंकि बहुत लंबा खींच गया ये केस, है ना, बहुत लंबा टाइम हो चुका है और अब ज़रूरी है कि इसको एंड किया जाए। नेक्स्ट हम बात करेंगे चार्ली मुंगेर। अभी हमने कल ही बात की थी कि क्या बात की थी, क्रिप्टो को बैन करने की उन्होंने जो है अर्ज किया है यूएस गवर्नमेंट से, है ना, कि क्रिप्टो को बैन कर देना चाहिए। आप एक तरह से राइट हैंड समझ लीजिए वॉरेन बफे जो सबसे बड़े इन्वेस्टर हैं, लेकिन माइक्रो स्ट्रेटजी के जो माइकल सेलर हैं वो यहाँ पे क्या कह रहे हैं, Michael Saylor question Charlie Munger knowledge on bitcoin. Means अगर आप देखो bitcoin को लेके इतना ज़्यादा स्टेटमेंट हर कोई दे देता है ना, बैन कर दो क्रिप्टो को, बैन कर दो, लेकिन नॉलेज कहीं ना कहीं बिल्कुल भी नहीं है और पता ही नहीं है फ्लैगशिप cryptocurrency bitcoin जो है उसके बारे में कुछ भी नहीं पता है। यूएस गवर्नमेंट को यहाँ पे आ, कहा कि बैन करने के लिए, और यहाँ पे अगर आप देखो चा जो हमारे आ, माइकल सेलर हैं जो bitcoin के एक ट्रू लवर हैं, है ना, the executive chairman of MicroStrategy state that Charlie and other prominent business leader, जितने बड़े बड़े जो बिजनेस लीडर हैं, are constantly being asked for their opinion on bitcoin. हर कोई अपना ओपिनियन ज़रूर दे रहा है, लेकिन despite the fact that they have zero to no knowledge about flagship cryptocurrency, उनको ज़ीरो नॉलेज है, ये कहना है माइक्रो स्ट्रेटजी का, है ना। अब क्या रीज़न है, जो भी रीज़न है, ठीक है, हर बार bitcoin को क्रिप्टो को इसी वर्ड से यूज़ करना और कहीं ना कहीं वो थोड़ा ठीक नहीं है, है ना। इतने बड़े बिजनेस लीडर होके अगर नहीं समझ पा रहे हैं तो चीज़ें फिर ठीक नहीं है। तो समझना चाहिए किसी भी चीज़ को अगर बैन करना है या बैन बोल रहे हैं तो उसके पीछे का कुछ फैक्ट्स होते हैं कि बैन क्यों किया जाए। मैं ये नहीं कह रहा सब चीज़ें अच्छी हैं, अच्छी भी होती हैं बुरी भी होती हैं, लेकिन जो बुरी हैं उसके साथ साथ अच्छी चीज़ों को भी देखना बहुत ज़रूरी होता है, है ना। सिर्फ बुरी को देखेंगे तो फिर हर चीज़ बुरी लगेगी, अच्छा देखेंगे तो अच्छा लगेगा। इसीलिए अपना ओपिनियन हर चीज़ को ध्यान में रख के देना चाहिए, है ना। तो यही चीज़ माइकल सेलर कह रहे हैं कि जितने बिजनेस लीडर हैं ज़ीरो नॉलेज है bitcoin के बारे में। नेक्स्ट अपडेट है थोड़ा सा फाइल कॉइन के साथ जुड़ी हुई है और Filecoin creator protocol lab, है ना, अगर आप यहाँ देखोगे cut 21% of staff, the company cited the current economic situation and crypto winter as the reason behind its decision. तो यहाँ पे अगर आप देखो 21% ये जो प्रोटोकॉल लैब है, the company behind decentralised file storage network for Filecoin, और इसने जो है यहाँ पे अपने 21% स्टाफ को जो है यहाँ पे कट किया, मतलब कम कर दिया। नेक्स्ट अपडेट आ रही है सबसे बड़ी अपडेट baby Dogecoin को लेके, और baby Dogecoin का जो बर्न पोर्टल है उसकी एक झलक दिखाई थी पहले, लेकिन burn portal goes live on Monday February 13, only 10 days away. जी हाँ, 13 दिन, मतलब 13 फरवरी, 13 तारीख वो तारीख होगी जब मार्केट के अंदर baby Dogecoin का भी बर्न पोर्टल आ जाएगा। और why baby doge burn portal, यहाँ पे अगर आप देखोगे puts burn power in the hand of the community, सीधा सीधा बर्निंग जो है यहाँ पे कम्युनिटी ही करेगी, जैसे shiba inu की बर्न पोर्टल से हो रही है। Give user lower buy fees to purchase baby Dogecoin, है ना, एक लोअर बाय फी रहेगी to purchase baby Dogecoin and reduce supply of baby Dogecoin. Main तो फैक्टर यही है कि सप्लाई को रिड्यूस करना, और बहुत अच्छा स्टेप है baby Dogecoin को लेके सप्लाई को कम करने के लिए। और हो सकता है जब ये बर्न पोर्टल लाइव होगा तो अच्छी खासी बर्निंग हो जाए फरवरी मंथ के अंदर, मतलब 13 तारीख के बाद जितना टाइम रहेगा, मार्च में भी अच्छी बर्निंग हो जाए और अप्रैल में भी, 2-3 महीने, और हो सकता है आगे भी अच्छी होती रहे, ठीक है, क्योंकि shiba inu की तो ज़्यादा अच्छी हुई नहीं 2-3 महीने के बाद, क्योंकि वो बियर रन था, लेकिन ये टाइम और है। लेकिन अगर हाँ बर्न पोर्टल आ रहा है तो डेफिनेटली baby Dogecoin पे इम्पैक्ट पड़ेगा। और प्राइस पे क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है इस टाइम पे, तो बिल्कुल इस अपडेट का प्राइस पे बड़ा पॉजिटिव इफेक्ट हमको देखने को मिल रहा है। 16% प्राइस बढ़ चुके हैं baby Dogecoin, 16% जीरो पॉइंट अगर आप देखो सिक्स टाइम जीरो सेवनटीन के लेवल चल रहे हैं baby Dogecoin के, आ, इंडियन रुपीज़ में आठ ज़ीरो चल रही हैं, 20 की सीरीज़ है। और पिछले 30 दिन में baby Dogecoin अगर आप देखो 119% का प्रॉफिट दे चुका है, 120% का प्रॉफिट अपने होल्डर्स को बना के दे चुका है। पिछले 7 दिन में 50 क्रॉस किया है, 14 डेज में 80% क्रॉस किया है और 16% चल रहा है। बहुत बड़ी अपडेट आ चुकी है, बर्न पोर्टल लाइव हो रहा है 13 फरवरी को।
और बर्निंग स्टार्ट हो जाएगी। सप्लाई को रिड्यूस करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि क्वाड्रिलियंस वाली सप्लाई लेके बैठा है, है ना। तो एक बहुत अच्छा स्टेप है baby Dogecoin के लिए। लास्ट एंड फाइनल अपडेट है सोनम कॉइन को लेके। जो सोनम कॉइन 6000% अभी एक दो महीने पहले ही पंप किया था, है ना। अब उसी SNM कॉइन की एक नई लिस्टिंग होने वाली है गेट आयो के ऊपर। अगर आप देखो SNM USDT trading pair और ट्रेडिंग शुरू होगी 6 फरवरी से, तो 6 फरवरी को यहाँ पे गेट आयो पे भी आ जाएगा SNM कॉइन। हो सकता है उससे पहले थोड़े बहुत फ्लक्चुएशन SNM में हमको देखने को मिले, है ना। तो थोड़ा सा SNM पे नज़र रखें। और आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो किस पे चाहते हैं ये भी बताइएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम, Twitter, इंस्टाग्राम के लिंक हैं, ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। और किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हैं हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।